ओके जी, हमारे इस लेक्चर में हम जिस चीज़ पे बात करने वाले हैं वो है कि scientific writing असल में होती क्या है। वन डे वर्कशॉप का आपको समझ आ गई कि एक दिन की वर्कशॉप है। The use of AI tools, AI का भी पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टूल्स हमने यूज करने, मैं उसको भी डिफाइन करूंगा। लेकिन ये scientific writing क्या होती है, scientific writing के बारे में हम देखते हैं और उसको जानते हैं कि scientific writing असल में कहते किसे हैं। I know most of you people already know that, लेकिन जिस पर्सपेक्टिव से मैं बताने वाला हूँ दैट इज डिफरेंट। और आपको पता चलेगा कि हिस्ट्री में अगर लोग scientific writing ना करते तो शायद हमें आज थ्योरीज का ना पता होता जो हमें पता है। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक मैंने क्वेश्चन लिखा है कि आप scientific writing की ये वर्कशॉप क्यों अटेंड करना चाह रहे हैं। क्या आप रीजंस बता सकते हैं चैट के अंदर कि आप क्यों अटेंड करना चाह रहे हैं ये वर्कशॉप या क्यों कर रहे हैं अटेंड? कोई बड़ी रीजन लिखने की जरूरत नहीं है, मतलब सिंपल एक डेढ़ सेंटेंस के अंदर। To enhance my scientific writing skills, जबरदस्त, कुछ लोग मास्टर के स्टूडेंट हैं, that's good. Writing research paper obviously efficiently, research background को जानने के लिए, prominent research in my field, that's great. Thesis writing के लिए, about research, speed up my research work, exactly that is one of our topic today कि स्पीड अप कैसे करना है। Learn how to learn new revolution in the research, scientific book, exactly, doing PhD in video forgery detection, there are many other things, that's great. अब मैं आपको बताता हूं कि क्यों scientific writing की जाती है। दुनिया के अंदर ना जब भी आप कोई साइंस के अंदर डिस्कवरी करते हैं या कोई काम करते हैं, which is called research. Research का मतलब ही ये है कि आप बेसिकली कोई एक नई चीज अपने फील्ड में करने वाले हैं या कर रहे हैं जिसके कुछ रिजल्ट्स आते हैं। अगर तो वो रिजल्ट आपके पास रहें और लोगों को पता ना चले, तो वो जो मेरी एग्जाम्पल स्टार्ट वाली थी कि ना मुंडा राजी ना मुंडे दी मां राजी, तो वही चीज है कि आपकी पॉकेट में रिजल्ट पड़े ना किसी को पता है, तो वो किसी के किसी ने आपकी रिसर्च को पढ़ना ही कहाँ से है जब किसी को पता ही नहीं है। तो ये एब्सोल्यूट नेसेसिटी है कि आपका डेटा या रिसर्च आपकी आप लिखें या उसको लोगों तक पहुंचाएं। अब लिखना या लोगों तक पहुंचाना उसके कई तरीके कार हैं, ठीक है। एक तो है ओरल कम्युनिकेशन, जिसमें आप सेमिनार्स में जाते हैं, आप पोस्टर प्रेजेंटेशंस वगैरह देते हैं, आप साइंस पिच टॉक्स देते हैं। आजकल यूरोप में बड़ा ट्रेंड है कि तीन तीन मिनट का पूरे का पूरा पीएचडी थीसिस तीन मिनट में लोगों को बताओ। और मैंने नीदरलैंड में इसे प्रेजेंट किया था एक कॉन्फ्रेंस के अंदर, आई वन दैट प्राइज। उसका नाम था rising soil star science communication competition. तो इस तरह के बड़े इवेंट्स होते हैं जिसमें आपने तीन मिनट में अपनी पूरी पीएचडी बतानी होती है। देन रिसर्चर्स नाइट होती हैं, पूरे दुनिया में होती हैं रिसर्चर्स नाइट, जिसे अक्सर औकात पाकिस्तान के अंदर किसान मेले के नाम से जाना जाता है या कोई प्रोजेक्ट आइडिया कंपटीशन के बारे के नाम में जाना जाता है, तो वो रिसर्चर्स नाइट होती है। देन साइंटिफिक मेलाज, posters and data reports presentation etcetera.
अब ये ओरल कम्युनिकेशन से आप क्या करते हैं, आप जो काम कर रहे हैं उसके बारे में लोगों को बता रहे हैं, ठीक है। फिर होती है रिटन कम्युनिकेशन। रिटन के अंदर आप लिखते हैं रिसर्च पेपर्स, ऑब्वियसली आप में से काफी लोगों को पता है रिसर्च पेपर्स लिखे जाते हैं। फिर होते हैं review articles, research papers versus review article आप प्रेजेंट करते हैं। फिर एक और नई टर्म आजकल यूज हो रही है which is called meta analysis research papers, जिससे हम एनालिटिकल आउटकम देते हैं। दुनिया में अभी तक जितने पेपर्स पब्लिश हो गए हैं आपके स्पेसिफिक टॉपिक से रिलेटेड, आप उनको डिफाइन करके एक मेटा एनालिसिस की फॉर्म में एनालिटिकल आउटपुट देते हैं कि यार ये 300 पेपर पब्लिश हुए हैं, सभी के सभी का मेन एजेंडा ये है, माइनर एजेंडा ये है, और उनकी आउटपुट मेन वाली ये है, माइनर ये है, और ये ये इन्होंने काम किया। That's called meta analysis. फिर आप रिसर्च ग्रांट्स लेने के लिए, जो पीएचडी या पोस्ट डॉक्स यहाँ पे बैठे हैं, दे नो कि रिसर्च ग्रांट्स बहुत अहम होती हैं। अक्सर औकात आपने सुना होगा कि मेरे प्रोफेसर ने 10 लाख रुपया जीत लिया, 20 लाख रुपया ग्रांट फंडिंग में जीत लिया, या इतने मिलियन यूरोज की ग्रांट जीत ली या डॉलर्स की जीत ली। वो प्रोजेक्ट प्रपोजल भी लिखना एक आर्ट है, and you can use AI tools to write those project proposals as well. फिर rapid communication, for example tweets. आजकल ट्वीट्स बड़े आम हैं, आप लोगों को पता है। ट्वीट्स क्या करता है, एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, उसने पेपर पब्लिश किया, वही पेपर का ट्वीट बना के कर रहा है कि मेरी मेजर फाइंडिंग इस ट्वीट, इस, इस ट्वीट के अंदर या इस पेपर के अंदर ये है, वो लिखता है वहां पे, and then people actually start working on the things कि अच्छा यार ये इसका पेपर है, चलो पढ़ते हैं। तो which is also a part of our today's meeting कि ट्वीट कैसे बनाना है। मतलब आपने कुछ नहीं किया अभी, लेकिन साइंटिफिक कम्युनिटी में इन रहने के लिए कुछ ना कुछ तो बोलना है ना, ठीक है। आप ज्यादा देर तक चुप रहेंगे अपने प्लेटफॉर्म्स पे, सोशल मीडिया पे, क्योंकि डिजिटल दौर है, लोग उतना आपको भूलते जाएंगे कि ये कोई बंदा था, ठीक है। तो साइंटिफिक कम्युनिटी में अपनी ऑफिशियल अपीयरेंस रखने के लिए इट्स ऑलवेज बेटर कि आप डिजिटल अपीयरेंस को थोड़ा सा मेंटेन करें, जिसको रैपिड कम्युनिकेशन बोलते हैं। फिर लिंक्डइन की पोस्ट वगैरह है, आपने अक्सर सुना होगा यार फलां बंदी ने मास्टर किया या बंदे ने मास्टर किया, गूगल ने उसको उठा लिया पाकिस्तान से, इन नाइसर वे उठा लिया, मतलब ये कि उन्हें ग्रैब कर लिया कि आओ भाई हमारे पास जॉब करो। तो वो कैसे ग्रैब करते हैं, वजह क्या है? अगर आप उनकी हिस्ट्री उठा के देखें ना, तो अगर किसी को पता है कि रिसेंटली वो गंजी स्वैग वाले जो जुनेद भाई हैं, उन्होंने वर्सो पोलैंड के अंदर एक फीमेल है गूगल के अंदर जो सिलेक्ट हुई थी, उनका एक पॉडकास्ट या एक आप कह लें कि ब्लॉग बनाया था। तो अगर उन जब उनसे पूछा कि आपको गूगल ने कैसे हायर किया, एंड she started saying कि मैं ऑलरेडी डिफरेंट जगहों पे अपने ब्लॉग्स या राइट अप करती थी या लोगों को बताती थी कि कैसे कुछ करना है। फॉर एग्जांपल डेटा इंजीनियरिंग की है वो, उन्होंने लिखा कि आप डेटा इंजीनियरिंग में कैसे स्टेप अप कर सकते हैं, तो ब्लॉग्स लिखना उन्होंने स्टार्ट किए, ठीक है, और कम्युनिटी की हेल्प करना स्टार्ट की। गूगल के पास रैंकिंग जाती है हर किसी बंदे की बंदे की, उन्होंने उसका इंटरव्यू लिया एंड देन लिंक्डइन पे ईमेल आया, पोस्ट आई कि ठीक है जी, uh, मेरी सिलेक्शन होगी। So this is how people grab you from big firms, and that's the possibility only if you do some written communication. अब मुझे बताएं, वो बंदी की अगर लिंक्डइन की प्रोफाइल ही ना होती तो क्या होता?
किसी ने घर से आके कहना था भाई आपका नाम शफीक है, जी हमें पता चला है आपको डेटा साइंस आती है, डेटा इंजीनियरिंग आती है, चलें गूगल की तरफ से मैं, ऐसा तो नहीं ना होता, ऐसा तो फिल्मों में भी नहीं होता, इतनी तो उनकी है ही नहीं इंटेलिजेंस के बंदे ऐसे ग्रैब करने लग जाए, और उनको ज़रूरत ही नहीं है ना ऐसे बंदों की जिनके पास डिजिटल अपीयरेंस नहीं है। तो अगर आप बड़ा सोच रहे हैं, अपनी प्रोफेशनल डिजिटल अपीयरेंस को मेंटेन करें। सो टू टिप्स अगेन, पहली थी आपको गूगल स्कॉलर की एक प्रोफाइल अपनी बनाए, दूसरी थी रिसर्च गेट की, राइट? प्लीज तीसरी अपनी ट्विटर की प्रोफाइल बनाएं और चौथा लिंक्डइन की प्रोफाइल। ये चार प्रोफाइल्स इस वक्त जरूरी हैं, ठीक है? Google Scholar, ResearchGate, Twitter and LinkedIn. Facebook की सभी की है, आई नो दैट, इंस्टा की भी है, but those are not actually the communities for researchers. वो फन के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए बन सकती हैं। आप में से किन के पास ये चारों की चारों प्रोफाइल अभी हैं? आप प्लीज चैट में मुझे बता सकते हैं, दैट वुड बी नाइस। जिनके पास कम है वो भी बता सकते हैं कि मेरे पास तीन है, मेरे पास दो है। जबरदस्त। एक और मेरा क्वेश्चन एंड टिप यहीं पे, आप में से कितने लोगों के पास यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल ईमेल है? स्टूडेंट हैं या आप रिसर्चर हैं, कुछ भी हैं, आपके पास अगर यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल ईमेल है तो you are going to grab a lot of benefits जो आपको शायद अभी तक नहीं पता थे। अगर किसी के पास नहीं है ना, आई हाईली रिकमेंड कि आज ही या कल, मतलब आज तो संडे है, कल से अपनी यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेशन से राब्ता करके वो ईमेल ग्रैब करें, खास तौर पे जिस ईमेल में dot E D U dot P K something आता है, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है आपको आज इसी वर्कशॉप के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि कितने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं टू ग्रैब दैट इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास ईमेल है, ठीक है। और यूनिवर्सिटी ने पंगे करने होते हैं, हम नहीं दे रहे, हमारे ऑफिशियली ज़रूरत नहीं है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आपने भाई वो लेना है, ठीक है, वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड। पांच टास्क हो गए हैं हमारे, राइट? चार प्रोफाइल बनानी, पांचवा ईमेल लेना है, गिनते जाइएगा साथ साथ। ठीक हो गया, ओके। ये आपने बहुत कहावत सुनी होगी, पब्लिश और पैरिश।
या तो पब्लिश कर दो, वरना वो तो खत्म हो ही जाएगा जो आपने किया है। वही बात कि अगर आपकी रिसर्च बाहर दुनिया के सामने नहीं आ रही तो आपने रिसर्च की नहीं। मैं अगेन वही मिसाल दूंगा कि मुंडा सुता है, ठीक है, तो मुंडा भी नहीं राजी हो रहा और दुनिया भी नहीं राजी हो रही। इसकी एक और कहावत urdu में, जंगल में मोर नाचा, किसी ने देखा किसी ने ना देखा। समझ रहे हैं? मतलब आपके इर्द गिर्द वालों को रिसर्च का पता लग रहा है, लेकिन वो दूर वालों को क्या पता लगना है जो सिटी में रहते हैं या जो आपसे दूर है। तो इस वजह से जंगल में अपना मोर नहीं नचाना, मोर है आपकी रिसर्च, आपने जंगल में नहीं नचानी कि अपना एक छोटा सा थीसिस लिखा दैट्स इट। नहीं भाई, ढिंढोरा पीटेंगे मैंने ये काम किया है ऑनलाइन, लेकिन इन इन अ नाइस वे। एम नहीं हर किसी को बताते फिर ना अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है, ठीक है, आपको पता है मैंने ये वाला पेपर लिखा है, मतलब स्टार्टिंग गुफ्तगू यहीं से नहीं करनी, देयर आर फ्यू मैनर्स, लेकिन आपने पब्लिश करना है वरना आपकी रिसर्च पेरिश हो जाएगी। आपकी रिसर्च पेरिश होगी तो most of the researchers will go fade, वो फेड आउट हो जाएंगे, लोगों को पता ही नहीं होगा कि इन्होंने कोई काम किया है। और जरूरी नहीं है कि पेपर पब्लिश करना ही पब्लिश करना होता है, देयर आर मेनी अदर वेज जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। वही बात, अगर रिसर्च की नहीं है पब्लिश तो समझे आपने रिसर्च ही नहीं की, ठीक है। आपको पता है मोर देन 95% थीसिस, जो थीसिस मतलब एस सी एस वाला थीसिस या रिसर्च, वो सिर्फ यूनिवर्सिटी की शेल्व्स में जाती है। और अल्लाह खैर करे, मेरा जो मास्टर्स है वो यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से है, ठीक है। और आप यकीन माने, हमने खुद देखा है वो जो मजदूरों की रेहड़ियां नहीं होती, उसमें लोगों के मास्टर के थीसिस, बाइंडेड थीसिस, वो रद्दी के भाव बिकने जा रहे होते हैं। ऐसे मजदूरों की रेहड़ियों के अंदर, चिंगची रिक्शे, वो नहीं होते लोडर रिक्शे, उनके अंदर। तो वो 95% हमारा तो शेल्फ में भी नहीं जा रहा भैया, वो तो शेल्फ से भी कहीं और जा रहा है, पकौड़े समोसे खाए जा रहे हैं उनपे। सो, पहली बात यह कि वो जो 5% बाहर आ रहा है ना, आपने उस 5% में शुमार होना है। पहला हमारा एम ये है। बाकी सारी चीजें बात की कि थीसिस लिख लिया ना, वो लिख के आपकी ड्यूटी खत्म नहीं होगी कि आपकी डिग्री मिल गई, that's it. Don't do it please, go towards the next step. Next step क्या है, आपने क्या करना है, अगर आपका डेटा ड्रॉर में पड़ा हुआ है ना बहुत देर के लिए, तो वो ओल्ड हो जाना है डेटा, क्योंकि दुनिया नए से नए आइडियाज सोच रही है। तो जब आपके पास अपनी रिसर्च का डेटा आए, एनालाइज करो, पब्लिश करो, छोटी फॉर्म में करो, बड़ी फॉर्म में करो, कैसे करना है I will let you know today. AI tools को यूज करके आप सारा कुछ कर सकते हैं। और बिलीव मी, अपने डेटा की अहमियत को जानें, ठीक है। किसी का भी डेटा साफ सुथरा नहीं होता, किसी भी डेटा की वो कहते हैं ना कि एक समझ नहीं आती बंदे को, लेकिन you have to make sense out of it, उसको बाहर निकालें।
हमें पब्लिश करना क्यों है? और यहाँ पे मैंने बड़ी क्लियर एक्सप्लेनेशन बताई है। इब्ने सीना, जिसको आजकल वेस्ट वाले दौर कहते हैं, दो वेस्ट वाले लोग कहते हैं एवेंचीना, क्योंकि वो समझते हैं कि ये इनका बंदा था। You know what I mean. अगर वो द कैनन ऑफ मेडिसिन की बुक ना लिखते तो क्या आज के दौर में मेडिसिन इतनी ऊपर पहुंची होती? अगर बेसिस ही ना मिलती। चलें, आइंस्टाइन अगर रिलेटिविटी की थ्योरी ना देता, अगर वो पब्लिश ना वो करता कि, कि वो कहता कि is equal to MC square मैंने बनाया, मेरा, मैं क्यों किसी को बताऊं, तो काम खराब था, दुनिया को पता नहीं चलना था। न्यूटन हमें ग्रेविटी का ना बताता तो क्या होना था? सबसे बड़ी एग्जाम्पल, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन बन जाती और जर्मनी कहता कि मैंने अपने पास रखनी, मैंने दुनिया को नहीं देनी, मैंने पब्लिश नहीं करनी ये, तो क्या होता दुनिया का हाल, यू नो दैट। तो ये बिग डिस्कवरीज हैं और आपको नहीं पता कि आपकी डिस्कवरी कितनी बड़ी है। अक्सर साइंसदानों की जिंदगी के बाद लोगों को पता चलता है कि उन्होंने कितना बड़ा काम किया। एक मिसाल दूं आपको, जॉन एलिया कितने बड़े शायर थे, ठीक है, वो राइटर ही थे ना एक किस्म के। अगर कोई शायरी से ताल्लुक रखता है, उसकी जिंदगी में बेचारों को किसी ने पूछा नहीं, अब उनके इशार को पूजते हैं एक किस्म का। एलिया साहब कहते हैं, जॉन एलिया ने फरमाया, समझ रहे हैं बातों को? वो भी एक राइटर है, वो अलग बात है कि उनकी जो सिमत है वो urdu के अंदर, लिटरेचर के अंदर जा रही है या वो पोइट्री के अंदर है। तो बात यह है कि अक्सर औकात आपकी रिसर्च का मैटर तब मशहूर होता है जब आप मतलब बहुत बूढ़े हो जाएंगे या आपके जाने के बाद होगा। सो डजेंट मैटर कब वो मशहूर होता है या नहीं होता, our main aim is to not get famous. दूसरा तरीका ये है हमारी जो रिसर्च पब्लिश करने के कि यार हो सकता है ह्यूमैनिटी के लिए कुछ हो जाए। और एज ए मुस्लिम खास तौर पे अगर आप बिलीव करते हैं तो आपको पता है कि अपने तोल में कमी नहीं करनी चाहिए। अगर हमें कोई स्कॉलरशिप मिल रहा है या मास्टर की डिग्री मिल रही है, हमारी एक ही जॉब है ना, कोई रिसर्च करके दुनिया को बताना, राइट? तो अगर हम वही नहीं कर रहे ठीक से तो we are going something wrong, doing something wrong. Purpose क्या है? सबसे पहले ट्रेडिशनल लोग क्या करते थे, वो इस वजह से लोगों को बताते थे अपने रिसर्च के बारे में कि हम किसी को कुछ बताएंगे वो हमें कुछ बताएंगे, और ख़तो किताबत के थ्रू ये सारी पब्लिकेशन चलती थी पुराने दौर में, बहुत पुराने दौर में, कि फलां बंदे ने ये डिस्कवरी की, वो फिर खतूत जाया करते थे एक सल्तनत से दूसरे सल्तनत में कि हमारे पास ये डिस्कवरी है, आपने शेयर करना है तो अपना नॉलेज हमारे साथ शेयर करें, हम अपना नॉलेज आपके साथ शेयर करेंगे। सो वो क्या होता था, वो understanding peer across the world उनको बताने के लिए हमने ये नई ईजाद की है, आपने क्या किया। सो इस तरीके से दुनिया के अंदर Most of the time scientist मशहूर होने के लिए करते थे, मोस्ट ऑफ द टाइम वो दुनिया की हेल्प करने के लिए करते थे। आपको भी पता होगा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर भी एक काम हुआ था कि जो कैदी थे उनको ये बताया गया था कि आप तालीम दें हमारे नाख्वांदा लोगों को, then we will make some something good for you, ऐसा था ना। तो आप खुद अंदाजा लगाएं कि उस दौर से ये सारा तालीम का रुझान चलता आ रहा है। तालीम का मतलब क्या था कि जो आपको आता है, जो आपने रिसर्च की है, जो आपने नॉलेज गेन किया, वो दूसरों को दें। आजकल पर्पस क्या है ह्यूमैनिटी के तौर पे, और दूसरा प्रायोरिटी की जंग, China versus USA. You know better कि यूएसए और चाइना की फोर जी की जंग कितनी बड़ी है इस वक्त रिसर्च के हवाले से, ठीक है, and they are fighting a lot. क्यों कि हमारे रिसर्चर अच्छे हैं, हमारी रिसर्च अच्छी, हम दुनिया में नया इनकलाब ला रहे हैं। चाइना ने अपना चांद बनाता है, सो यू कैन अंडरस्टैंड, वो कह सकते हैं कि ऐसी चंद चढ़ा है, समझ रहे हैं बात को, क्योंकि वो चढ़ाने वाले हैं थोड़े दिनों तक या थोड़े महीनों तक, they are going to actually launch their moon. क्या होगा, लाइट फ्री एनर्जी उनको मिलेगी उनके कंट्री में। So there is something like that. फिर रशिया यूएसए की वॉर थी स्टार्ट में जब इन्होंने स्पेस मिशन किए, सो वो रिसर्च ही थी ना बेसिकली जो उन्होंने की, और कुछ रिसर्च ऐसी होती है जो पब्लिश नहीं करनी चाहिए, उसका पेटेंट होते हैं, so we will consider that one. फिर ह्यूमन एवोल्यूशन है, फिर इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है, कुछ आपकी रिसर्च हो सकता है एक प्रोडक्ट बन जाए। फाइजा क्रीम, फाइजा ब्यूटी क्रीम वालों ने हो सकता है पीछे रिसर्च की हो जो बाईस इकतीस नब्बे उनका कोड आया, ठीक है, मतलब जो उनका फॉर्मूला जितना और रंग चिट्टा करता है कोई और ना करे। So maybe there is something research involve. बताने का मकसद यह है कि आपकी रिसर्च कोई ना कोई इंपैक्ट जरूर रखती है, वो इंडस्ट्रियल भी हो सकता है, वो नॉन इंडस्ट्रियल भी हो सकता है। देन लोग गूगल पे सर्च करते हैं, रिसर्च करते हैं, फिर गूगल की खुद की अपनी टीम है, वो एआई के ऊपर बहुत रिसर्च कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है पिछले दौर में एआई के ऊपर ओपन एआई आगे निकल गई है, गूगल साहब पीछे रह गए। ओपन एआई ने चैट जीपीटी लॉन्च किया, गूगल का मुकाबला हुआ एक दिन के अंदर। जब गूगल ने बार्ड को लॉन्च किया, आपको पता है उन्हें तकरीबन कोई हंड्रेड बिलियन डॉलर के करीब लॉस हुआ है, एक सौ बीस बिलियन कमोबेश है। लॉस किस बात का हुआ है कि उन्होंने जो लॉन्च किया था ना बार्ड, वो सही काम नहीं किया, लोगों ने अपने स्टॉक जो है वो वापस कर लिए। So there was something wrong with that. तो रिसर्च उनकी अच्छी नहीं थी, उनकी एप्लीकेशन नहीं अच्छी हुई। फिर इसी तरह Apple, Microsoft, Amazon, lot of people are doing research. Amazon क्यों आजकल बड़ी कंपनी है? क्योंकि वो रिसर्च कर रहे हैं, वो मार्केट में कस्टमर बिहेवियर के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। एप्पल क्या कर रहा है, ये एक ब्रांड उन्होंने अपना मेंटेन किया हुआ है। आपको पता है सेम फोन एंड्रॉइड का जबरदस्त तरीके से अच्छा मिल जाता है सस्ते में, लेकिन एप्पल की प्रीमियम क्वालिटी है and they are doing a lot of efforts to do something different, innovative. फिर डिजीज क्योर करने के लिए, जैसे मैंने आपको वैक्सीन का बताया, प्रिवेंटरी मेडिसिन भी हैं और क्योर करने के लिए भी है। फिर थ्योरी इन प्रैक्टिस है, and there are many other things जिसकी वजह से लोग पेपर पब्लिश करते हैं, राइट।
आपसे मेरा क्वेश्चन है, ऑब्वियसली आपको नहीं पता कि आप आज के आइंस्टाइन हैं या एक मैडम मैरी क्यूरी हैं या आप एवेंचीना हैं आज के या आप न्यूटन हैं, आपको नहीं पता है, एंड नोबडी टेल्स दैट। क्यों? वो हमारे अंदर एक थोड़ी सी आजिज़ी इनकिसारी होती है कि नहीं भाई वो तो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, हम कहाँ पे उनके बराबर। लेकिन हम अपनी हिस्ट्री भूलते जा रहे हैं कि हम जैसे ही लोगों ने सब कुछ डिस्कवर किया। सो मेरा क्वेश्चन आपसे, why do you want to write, publish और and what is your subject? आप चैट के अंदर लिखें और अपने बारे में इंट्रोड्यूस करवाएं पूरे ग्रुप को। आपने क्या करना है, कैसे करवाना है इंट्रोड्यूस, मैं आपको बताता हूँ। मेरा नाम है अम्मार, अम्मार लिख दिया मैंने, वो मेरा वैसे भी जब मैं चैट में लिखूंगा तो आ जाएगा। सेकंड, फील्ड ऑफ सब्जेक्ट, मेरा मतलब फील्ड ऑफ स्टडी क्या है, मेरा डेटा साइंस है एंड एग्रीकल्चर है, दो कीवर्ड आ गए। और मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं भाई एक रिसर्च पेपर लिखना चाहता हूँ, ठीक है। So these are my three things. आप इस तरीके से अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाएंगे तीन कीवर्ड्स में, नेम, फील्ड और क्या करना चाहते हैं, ठीक है। ग्रुप के अंदर आप पंद्रह सेकंड लें अपने, फिर इसको टाइप करें। फिर बाकी लोग क्या करेंगे, आप अपने पीयर्स को तलाश करेंगे बेस्ड ऑन द कीवर्ड्स। उससे क्या होगा, आप उनके नाम लिख लेंगे and at the end of this workshop maybe we can actually put you in one breakout room. वहां पे आप एक दूसरे के साथ गुफ्तगू करके अपना कोई फ्यूचर प्लान कर सकते हैं फॉर रिसर्च पर्पसेस, ठीक है। Let's see, and don't take it light, क्योंकि ये आपका फायदा हो सकता है और आपको नहीं पता यहाँ पे कुछ लोग यूएसए से हैं, कुछ लोग यूरोप से हैं, कुछ लोग कनाडा में बैठे हैं, कुछ ऑस्ट्रेलिया से भी होंगे यहाँ पे। They actually paid, but let's see, Pakistan से तो हैं ही, चाइना से भी लोग हैं और ताइवान से भी हैं, कोरिया से भी हैं। सो आपको नहीं पता आपकी किसके साथ यहाँ पे, अ, जो है वो ग्रुप मेंबर आप बन सकते हैं। And then we will see. पाँच मिनट की ये प्रैक्टिस है। इन पांच मिनट्स में आपने अपने ग्रुप मेंबर्स को तलाश करना है, नाम लिखने हैं उनके, and then after five minutes exactly हम नेक्स्ट की तरफ मूव, मूव करने वाले हैं। Sorry for that.